Hello students, welcome back to my channel. So देखिए, आज हम करने जा रहे हैं टीचिंग लर्निंग प्रोसेस का chapter number eight, learning styles. हम इस वीडियो में इसके कॉन्सेप्ट, मीनिंग और डेफिनेशन की बात करेंगे। तो देखिए, इससे पहले हमने, पहले वाली वीडियो में हमने टीचिंग स्टाइल देखा था, तो उसमें हमने टीचिंग के ऊपर फोकस किया था। इस वीडियो में हम लर्निंग स्टाइल के बारे में बात करेंगे कि लर्निंग स्टाइल क्या-क्या होते हैं, ये क्या चीज़ होती है और इसका क्या इम्प्लीकेशन है हमारे क्लासरूम में। सो, चलिए इसको शुरू करते हैं इसके इंट्रोडक्शन के साथ। So learning styles are various approaches और वेज ऑफ लर्निंग। तो लर्निंग स्टाइल क्या होते हैं कि लर्निंग को किस तरह से, किस तरीके से हम, अ, ऐसे उसको, अ, अपने इम्पार्ट करें कि वो अच्छी तरह से हो। So they involve educating methods particular to an individual that are presumed to allow that individual to learn best. तो लर्निंग स्टाइल क्या होते हैं? लर्निंग मेथड्स होते हैं कि किस तरह से हम चीज़ों को ऐसे लर्न करें कि वो हमें बेस्ट तरीके से लर्न हो जाएं। So most people prefer an identifiable method of interacting with, talking in and processing stimuli और इंफॉर्मेशन। ज़्यादातर जो लोग क्या करते हैं, वो किसी के साथ इंटरेक्ट करते हैं, उन, अ, उससे कोई चीज़ लेते हैं, कोई इन्फॉर्मेशन लेते हैं। So based on this concept, the idea of individualized, that is learning styles, originated in the 1970s and acquire enormous popularity. So इसी तरह से 1970 में इस लर्निंग स्टाइल की शुरुआत हुई कि किस तरह से हम अपनी लर्निंग को और बेहतर बना सकते हैं। So learning styles are simply different approaches और वेज ऑफ लर्निंग। Learning styles क्या होते हैं? लर्न करने के अलग-अलग तरीके होते हैं, अलग-अलग मेथड्स होते हैं कि किस अप्रोच से हम किसी चीज़ को बेस्ट तरीके से लर्न कर सकते हैं। So proponents of learning styles contend that teachers should assess the learning styles of their students and adapt their classroom methods to best fit each student's learning styles. तो जो प्रोपोनेंट्स हैं लर्निंग स्टाइल के, वो कहते हैं कि जो टीचर है, टीचर के पास ऐसा, अ, टीचिंग स्टाइल होना चाहिए कि वो हर एक स्टूडेंट के लर्निंग स्टाइल से मैच करना चाहिए, ताकि जो बच्चे हैं वो अपने अपने मेथड से, अपने अपने लर्निंग स्टाइल से पढ़ सकें और लर्निंग में बेस्ट दे वो। So there are three main types of learning styles, auditory, visual and kinesthetic. अभी हम नेक्स्ट वीडियो में इन तीनों के ऊपर बात करेंगे। So most people learn best through a combination of three types of learning styles, but everybody is different. तो ज़्यादातर लोग इन तीनों के कॉम्बिनेशन से, इन तीनों लर्निंग स्टाइल से मिलकर पढ़ते हैं।
और सबका अपना अलग अलग तरीका होता है क्योंकि सब अलग अलग हैं। So learning styles are various approaches और वेज ऑफ लर्निंग। तो लर्निंग स्टाइल क्या है? बस लर्न करने का ही एक तरीका है, एक मेथड है। अलग अलग हमारी अप्रोच होती है। जैसे कोई चीज़ों को देखकर जल्दी लर्न कर लेता है, कोई किसी चीज़ को बोल कर लर्न करता है, कोई किसी चीज़ को टच करके या फिर खुद से कर कर उस चीज़ को लर्न करता है, और कोई इन तीनों के कॉम्बिनेशन से लर्न करता है। So they involve educating methods particular to an individual that allow him to learn best. तो इसमें अलग अलग मेथड्स होते हैं जिससे हर एक इंडिविजुअल अपने बेस्ट तरीके से लर्न कर सकता है। So every individual has his own style of learning. तो देखिए अलग अलग बच्चों का, अलग अलग लर्नर का अपना एक लर्निंग स्टाइल होता है। कोई लिख लिख कर याद करता है, कोई उसे देख देख कर याद करता है। So learning takes place when the learner consciously और subconsciously knows what to learn, but more effective learning occurs when he knows how to learn. So देखिए लर्निंग जब कब होती है लर्नर के अंदर, जब उसे पता होता है कि क्या लर्न करना है। लेकिन इसे हम इफेक्टिव तब बना सकते हैं जब हमें पता होता है हमें इसे कैसे लर्न करना है। Okay, so this is the concept of learning styles. आप इसकी डेफिनेशन के लिए केफे की डेफिनेशन कर सकते हैं। इन्होंने कहा है learning styles is a composite of characteristics, cognitive, affective and psychological factors that serve as relatively stable indicators of how a learn perceives, learner perceives, interact with and respond to the learner in learning environment. तो एक सेकंड डेफिनेशन भी कर सकते हैं, ये इसकी छोटी डेफिनेशन है स्टुअर्ट और फेलिसिटी की। Define learning styles as those educational condition under which a student is most likely to learn, कि ऐसी एजुकेशनल कंडीशन जिसमें जो बच्चा है वो बेस्ट तरीके से लर्न कर सकता है। तो ये क्या है, लर्निंग स्टाइल। सो, अब हम इसके अगले वाली वीडियो में बात करेंगे टाइप्स ऑफ लर्निंग स्टाइल्स। हमने तीन तरह की पढ़ी हैं स्टाइल्स के बारे में, तो अब इसको अगले हम वीडियो में देखेंगे। Thank you.